हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे ZTL Infrastructure सेर की एंड यहाँ पर समझेंगे कि जो LIC एंड बहुत सारी वैंकों ने यहाँ पर इंवेस्टमेंट कर रखा है उसका क्या यहाँ परपस है सेर यहाँ पर कहा तक जाएगा एंड इसके लेटेस्ट टारगेट के साथ साथ हम बात करेंगे इसकी सभी लेटेस्ट अपडेट टी तो फर्स्ट अभी हम बात करेंगे इसकी लेटेस्ट न्यूस के एंड जिस में आप बताए गया है कि इतनी तेज रपतार से यह सेर चल दा है और चार रुपए का यह सेर जिसमें LIC समेत बड़े-बड़े बैंको का है दाओ एंड कौन-कौन से बैंक यहां पर रहने वाले सबसे पहले हम इसके प्राइस की ऊपर नजर रखें तो चार रुपए 15 पैसे तक यह सेर आज के दिन पहुंच चुका है और आज के दिन बामुन वीक का हाई वी इसने फ्राइडे लास को लगा है था दो यार ते प्यूशिघी दिखायी है सबसे पहले हम उन्हें बैंको की बात करें ग्रख रहे हैं जिन बैंकों ने सेर में इनुढ्ट हमें कर रहा है तो उनकों का नाम यहां पी निजी बेंक के उन्हें निवेश कर रखा है जिसमें Bank of India Union Bank of India के पास 12% से ज़्यादा की इस्सेदारी है Central of India की Central Bank of India की बात करें तो 7% से ज़्यादा की इस्सेदारी आपको स्क्रीन के साइड में भी दिखाई दे रही होगी उसी के साथ यदि हम Bank of बड़ोदा की बात करें तो 5.36% की इस्सेदारी इनके पास भी आए इंडियाट ओवर सीज बैंक के पास 5.23% की इस्सेदारी है Canada और ICICI Bank की बात करें तो क्रम साथ 4% और 3% से ज़्यादा की इस्सेदारी इनके पास भी यहाँ पर देखने को मिलती है उसी के साथ यदि हम Life Insurance of India और LIC की बात करें तो इनके पास भी 3.33% की इस्टेक दिखती है पेजी का ट्रेंड यह कब तक चलेगा इसके टार्गेट क्या रहेंगे इस वीडियो में आप लास तक बने रहेंगे सारा कुछ मिलेगा आपको इस वीडियो में यहाँ पर यदि हम देखें कुछ और लेडर्स न्यूस तो हमें साब साब पता चलता है कि यह जो लीडिंग टेलीकॉम इंफ्राइस्टर्चर ब्रांड है जीडियल इंफ्राइस्टर्चर इसमें अलग अलग टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइड करती है 22 टेलीकॉम सर्कलों में यह कंपनी फैली हुई है जिसमें से 28,000 से ज़्यादा टेलीकॉम टावर इसके संचालत है उसको इंफ्राइस्टर्चर भी करती है साथ साथ मेंटिनेंस का काम यही एक सिंगल कंपनी देखती है उसके साथ साथ यदि हम इसकी बिसाल नेटवर्क के साथ इस कंपनी के हाई नेटवर्क की बात करें तो काफी बड़ा इसका नेटवर्क फैला हुआ है इसके साथ साथ ऐसे भी क्रिटिकल रीजन है जहां पर यह कंपनी फैली हुई है नौर्थ इस रीजन की बात करें जहां पर आपका असम मिजोरम मेगालाय जैसे रीजन साते हैं वहां पर यह कंपनी टावर इंफ्रेस्टेशन का का काम करती है माताव इसनुदेवी कडरा ज हिमालियन रीजन है वहां पर इसकी मोनोकॉली मानी जाती है तो यह कंपनी इन रीजनों में काम करने के साथ साथ पूरे इंडिया में तो फैली फैली है जिस कारण से इस कंपनी में लगातार आपको अपर सर्केट देखने को मिलते है मैं इस कंपनी के बाद चैनल के स्टार साथ रुपाई पैसे पर भी मैंने वीडियो बनाई उसके बाद 1 रुपाई पर 1.5 रुपाई पर कई दिनों तक सेयर चला, 6 महिने तक चला तब भी आपको इस सेयर की वीडियो प्रो आप रहें देना आभी भी मैं लगातार इस सेयर की वीडियो बनाता रहता हूं क्योंकि पैने इस्टॉक रिक्सी होती होती है सारसाद आपको वो रेटन देते हैं जो आप एकस्पेक्ट करते हैं एकस्पेक्ट नावी करते हैं तो वह रेटन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो यहाँ पर इस सेयर की तेजी के साथ साथ इस सेयर की उस मजबूती को भी प्रदरसित करते हैं जो और अन सेयर हो जो पहनी स्टॉक है उसको कही न कहीं इस सेयर को अलग करते हैं उन सभी पहनी स्टॉक से तो ZDL Infrastructure एक ब्रांड है जो टेलीकॉम सेक्टर में फैला हुआ है और आपको पता है यहाँ पर 5G सेक्टर में इस क्वाटर में प्रॉफिट देखने को मिलेगा जो यहाँ पर प्राइज हाइक की बात है चल रही थी वो यहाँ पर कम्प्लीटली जियो एयर्टल ने कर दी है जियो ने आपर 27% के हाइक दिया है अपने प्लांस में एयर्टल ने भी कुछ इसी प्रकार का हाइक अपने प्रीवियस प्लांस में दिया है यदि आप भी रीचार्च कराते होंगे तो आपको पता होगा कुछ समय से ही रीचार्च अभी महें हो चुके हैं जिस कारण से आ नहीं नहीं एक दूसरे के साथ जुड़ा रहता है तो पूरे सेक्टर में तेजी के साथ साथ यदि इस सेयर में भी देखें तो जो रिटायन है अभी फॉस जन्वजी से अभी तक 217% से ज्यादा के हो चुके हैं यदि हम 6 मंत की बात करें तो 166% से ज्यादा की रिटायन इस अकेले सेयर ने बना के दिये 5 साल में वो रिटायन 400% से ज्यादा की है जो यहाँ पर अनेक्सपेक्टेवल है किसी भी पहनी सेयर में इतने ज्यादा रिटायन कोई भी एक्सपेक्टेशन और भी ज्यादा हाई रहने वाली है यदि इस सेयर की बात करें तो इस सेयर में जो इस technical analysis पे अपर circle लगाने हुए जाएगा उसके साथ यदि हम NSE BSE में भी बात करें तो 4 रुपाई 15 पैसे तक share पहुचा है ASM list 1 में जरूर है क्योंकि लगातार अपर circle लगाने के बाद से भी की जो guidelines है उस कारण से आप ASM stage 1 का सामना इसे करना पर दा है इसके साथ यदि हम latest target की बात करें तो target इसका 2030 तक 50 रुपाई का सभी मार्केट चैनलों पर और आप बताये गया है तो यदि आप 50 रुपाई का बेट करना चाहेते तो जरूर आप अपनी risk free income यहाँ पर investment करें जो आपको long time के basis पर profit देगी ना देगी वो यहाँ पर समय account है उसकी link है उसको आप open करें जरूर आपको यहाँ पर 200 रुपाई का bonus मेरे द्वारा आपको दिया जाएगा बगाए वीडियो पसंदा है लाइक करें चैनल पर पहली बारो सब्सक्राइब करें अभी हम मिलते हैं नेट्स वीडियो में latest information के साथ